Hello everyone, welcome back to my new video. तो जी आज की हमारी वीडियो है जिस तरह हम देखिए डेली में वीडियोस डालते हैं फ्रेंड्स, कुछ ना कुछ बनाती हैं। तो ये आ, मेरे पास क्या है जी, फटा हुआ कोट है, पजामा है, कंबल है, स्ट्रिप्स बची हुई हैं। क्योंकि ये ना हम जब ये मैंने तीन चार मैट बनाए थे तो ये हमारे छोटे छोटे पीस बच जाते हैं, बट आज हम इन बचे हुए पीस का ही बहुत ही ज़्यादा सुंदर यूज़ करेंगे। तो जी इस तरह मैंने ये कोट का मैट बनाया था। ये बच्चों का पुराना हो चुका कोट है जी, बच्चों का चेंज हो, हो गया था, तीन चार साल पुराना है। तो मैंने इसका बहुत ही ज़्यादा सुंदर डोर मैट बनाया है। तो ये छोटे छोटे पीस हैं जो बच चुके हैं, उनका भी हम बहुत ही अच्छा यूज़ कर सकते हैं। तो जी हमने लेना है एक रेक्टेंगल साइज में एक पीस कट करेंगे, बस उसी के ऊपर रख रख कर सारे पीस कट कर लेंगे। अगर आपको इस तरह थोड़ा सा प्रॉब्लम आती है तो आप एक कार्डबोर्ड का पीस भी ले सकते हैं नाप के लिए। और जी बॉक्स हैं वो आप स्क्वायर साइज में भी ले सकते हैं, रेक्टेंगल साइज में भी ले सकते हैं। बट बड़े बड़े बनाते हैं तो हम हमारा काम थोड़ा सा इजी हो जाता है। तो जी ये चीज़ बनने के बाद बहुत सुंदर लगती है। तो इधर ये लाइनिंग वाला आप कपड़ा देख रहे हैं, ये मेरा फटे हुए पजामे का था। तो पजामे से मैंने चैनल पे वीडियो डाली हुई है पजामे के रीयूज़ को लेकर, तो उसमें से स्ट्रिप्स बची हुई हैं। तो उसमें हमने जी अगर आप देखने के इंटरेस्टेड हैं तो चैनल पर जाकर आप ज़रूर वॉच करना वीडियो को। तो उसकी स्ट्रिप्स है अभी जो भी हैं कपड़े मैंने रख रखे हैं सारों के हम सेम साइज में बस इस तरह के रेक्टेंगल शेप के देखिए बॉक्स से कट कर लेंगे, ठीक है जी, जो भी हैं। और इन सबको मिलाकर आज बहुत ही ज़्यादा मार्केट में महँगी मिलने वाली चीज़ हम बनाएँगे ज़ीरो कॉस्ट में, ठीक है जी। और ये सारा ही स्टफ़ लिया है वूलन का, तो ये वूलन की चीज़ बनने जा रही है सर्दियों की, ठीक है जी। और अब जी हम इधर आ गए हैं मशीन के पास, तो हम इनको सीलना शुरू करते हैं। तो हमने एक पट्टी सीधी लेनी है और एक रखनी है उल्टी, इस तरह हम स्टिच करेंगे। और जब स्टिच करने के बाद सीधा करेंगे तो वो बहुत ही अच्छी हमारी एक शेप बन जाएगी, ठीक है जी। इनको स्टिच करना बहुत ज़्यादा इजी है फ्रेंड्स, आप इस तरह बना सकते हैं घर के लिए, ठीक है जी। और इस तरह की एक बड़ी सारी स्ट्रिप्स हम तैयार करेंगे, तकरीबन चार या पाँच बॉक्स की। तो वो आप अपने अकॉर्डिंग भी देख सकते हैं भी आप क्या बनाने जा रहे हो, तो वो उसी अकॉर्डिंग आप इसकी लेंथ लंबी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इधर जी फोर बॉक्स जुड़ चुके हैं, देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं। कोट का कपड़ा है और साथ पजामे की स्ट्रिप्स है, और इधर एक फटी हुई जैकेट के भी बीच में मैंने पीसेस लिए हुए हैं। तो मतलब सारे पीसेस हमारे इक्वल है। तो जो भी साइड रखनी है आपने उधर उसको उल्टी कर लीजिए, नीचे वाली होगी हमारी सीधी और उसके ऊपर बस जी इस तरह हम सीन लगा देंगे, स्टिच कर देंगे और फिर हमारा ये मजबूती का काम हो जाएगा जी। इतनी प्यारी अच्छी मजबूत चीज़ बनेगी जो हमारी की सालों साल बहुत ही ज़्यादा खूब चलेगी। तो बस जी बहुत ज़्यादा आसान है। इस तरह हमने एक एक बड़ा बड़ा बॉक्स जोड़ते जाना है। तो ये थ्री और फोर और फाइव फाइव का मैं बस फाइव तक ही रखूँगी, ठीक है जी। तो अब क्या करना है, फाइव फाइव के हमने बड़ी बड़ी स्ट्रिप्स और रेडी करनी है, ठीक है। तो अब बस ऐसे ही करना है, सेम प्रोसेस से बस एक के साथ एक पीस सीधा रखना है, एक उल्टा रखना है और दोनों को ज्वाइंट करना है इस तरह। दोनों को रखकर हमने ज्वाइंट करना है। तो ये बहुत ही बढ़िया चीज़ बनेगी जी, ठीक है जी। और कुछ नहीं है इसमें, बहुत ज़्यादा सिंपल है इसको बनाना। तो दो हमारे जुड़ जाएँगे, दो के बाद तीसरा बॉक्स जोड़ देंगे, तीसरे के बाद चौथा। इस तरह हमारा फाइव का एक सेट सा तैयार हो जाएगा। जब फाइव का सेट तैयार हो जाएगा तो उसको हम दूसरे सेट के साथ जोड़ देंगे। इस तरह लंबी लंबी काफ़ी सारी हम स्ट्रिप्स बनाएँगे। वो आप पे है, आप क्या बनाना चाहते हैं, इससे कोई रजाई का गिलाफ बनाना चाहते हैं या फ्लोर मैट, योगा मैट या बच्चों की कोई, छोटे बच्चों की कोई गुदड़ी टाइप भी बनाना चाहते हैं या कोई डाइनिंग टेबल का कपड़ा या फ्रेंड्स हमारे स्टडी टेबल या किसी चीज़ का भी या डोर मैट बनाना चाहते हैं तो वो हम उसी अकॉर्डिंग ही इसकी लेंथ और ब्रेथ को रखेंगे। ठीक है जी, वैसे वैसे ही हम उस चीज़ का मेज़रमेंट कर लेंगे और वैसे वैसे ही चीज़ रखेंगे। तो बस जी ये देखिए कितना सुंदर तो हम आज बनाने जा रहे हैं ये योगा मैट। तो मैं उसी अकॉर्डिंग ही बॉक्स तैयार कर रही हूँ। तो इस तरह की दो स्ट्रिप्स रेडी हो चुकी है, ये देखिए। अब दूसरी को क्या करना है, एक सीधी है और दूसरी उल्टी कर कर इसके ऊपर रख देंगे और इस तरह स्टिचिंग कर देंगे। ठीक है जी, तो फिर ये हमारा बहुत ही बढ़िया और इजी काम हो जाएगा। इस तरह बस बड़ी बड़ी स्ट्रिप्स बनानी है और जोड़ते जाना है। तो आप इस तरह का फ्लोर मैट बनाना है, फिर तो ये हमारा हो चुका जी, इतना ही होता है फ्लोर मैट तकरीबन हमारा। और अब आप इसको और बढ़ाना चाहते हैं, योगा मैट या कुछ और बनाना चाहते हैं तो आप इसको और बस इस तरह लंबी लंबी स्ट्रिप्स जोड़ते जाइए। ठीक है जी, तो ये बस काफ़ी हमारा हो चुका है। तो फाइनल अब ये थोड़ा सा रह चुका लास्ट, तो इसको भी हम फटाफट से बस जोड़ देते हैं। तो जी ये चीज़ें बनने के बाद बहुत सुंदर लगती है। वूलन की ये चीज़ हमारी बन चुकी है। तकरीबन मैंने कोई कॉटन का पीस अंदर नहीं लगाया क्योंकि सारे पीसीज जो मैंने डीआईवाई करे हुए थे उनमें ही बचे हुए थे। तो ये जैसे छोटी-छोटी कतरन होती है या तो हम कोई चीज़ों में भरने के करने में काम आ जाते हैं, बट ये काफ़ी बड़े-बड़े पीस थे तो मैंने सोचा इनको बेकार फेंकने की बजाय इनको बराबर काट लिया जाए और इस तरह हम बना सकते हैं। तो जी अब मैंने नीचे की तरफ सोच रही हूँ, ये बड़ा सारा मेरा योगा मैट बन चुका है, अभी बना नहीं, अभी हमने इसके नीचे कपड़ा लगाना है ताकि और मजबूत बने। तो देख रही हूँ मैं, या तो कोई बेडशीट या कोई सिंगल बेडशीट देखती हूँ जो बेकार पड़ी हो, मतलब आ, तो वो हम इसके नीचे लगाएंगे। तो वो भी बहुत आसान है, इसको हमारे वो जो लगानी है उसको नीचे रख लीजिए और मैट को ऊपर रख लीजिए और साइडों में उसी नीचे वाले कपड़े की ही कन्नी हम तैयार करेंगे मोटी मोटी, ठीक है जी। थ्री टू फोर इंच की पट्टी हमने मोटी मोटी लेनी है। तो इस तरह फोल्ड करते जाना है और इसको स्टिच करते जाना है। तो आप इसको ज़रूरी नहीं आप मशीन से सिल लें, आप इसको बड़ी वाली सुई धागे से भी सील सकते हैं। तो मैं इधर लगा लिया है, मेज़रमेंट ले लिया है, कॉम्बिनेशन बहुत ही प्यारा लग रहा है, ठीक है जी। थोड़ा सा बराबर कर लेते हैं अगर हमें थोड़ा सा बद या घट लग रहा है, ठीक है जी। तो अब इसको फोल्ड कर लिया है, तो डबल है नीचे चादर जो मैंने लगाई है कॉटन की, और अब इसको फोल्ड कर लेंगे। आप कॉटन की जगह कोई गरम कंबल है पुराना या कोई लोई है, कुछ भी लगा सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। तो देखिए जी जैसे ही कन्नी लगा रहे हैं तो इसकी ग्रेस है और ही ज़्यादा आ रही है, और ही ज़्यादा ये हमारा सुंदर लग रहा है। तो इसको हम देखिए बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। अब इस तरह वाइट वाली रील लेंगे और धागा लेंगे और इस तरह धीरे धीरे बस जी हम सीलते जाएंगे और ईज़िली सीला जाएगा क्योंकि वूलन के कपड़े में से ईज़िली बड़ी वाली सुई आसानी से हम सील सकते हैं। बस कुछ नहीं करना जी, पाँच दस मिनट में ये हमारा नीचे का क्लॉथ है वो साथ जुड़कर रेडी हो जाता है। तो है ना कितनी प्यारी चीज़। यही चीज़ अगर हम योगा मैट है मार्केट से लेने जाएं तो काफ़ी महंगा आता है, ठीक है जी। इसको हम ट्रैवलिंग पे या कहीं भी देखिए इकट्ठा कर कर फोल्ड कर कर लेकर जा सकती हैं। देखने में बहुत प्यारी लग रही है। बॉक्स का एक डिज़ाइन बनकर रेडी हो गया है, ठीक है जी। तो ये दोनों साइडों की बस फटाफट से हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये हो गया फाइनल लुक इसका, देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो मैंने इधर साइड में मंजी पे रखकर देखा है, बहुत प्यारे पीस लग रहे हैं, बहुत अच्छी डिज़ाइनिंग लग रही है जी। सारे ही वुलन के पीस लगे हुए हैं। तो ये कोई प्लेन में है, कोई कंबल का है, कोई कोट का है और कुछ पीस पजामे के। और नीचे का कपड़ा भी हमारा बहुत ही ज़्यादा सुंदर अटैच हुआ है। तो आप इस तरह फोल्ड कर कर कहीं भी इसको अपने साथ ले जा सकते हैं। और देखिए इकट्ठा करने के बाद बिल्कुल थोड़ा सा हो जाता है। तो ठीक है जी, आ, कितना प्यारा लग रहा है और ज़ीरो कॉस्ट में हमारा इस तरह का मैट बनकर रेडी हो जाता है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। तो वीडियो को।